उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में रह रहे दिव्यांग दीपक त्रिपाठी ने कोरोना में अपने जैसे दिव्यांगों के साथ मिलकर नमकीन की फैक्ट्री शुरू की थी। अब इस फैक्ट्री में 40 से ज्यादा दिव्यांग काम करते हैं। ये सभी मिलकर रोजाना तकरीबन 300 किलो नमकीन बना लेते हैं।
पर डे तीन सौ किलो नमकीन का उत्पादन करते हैं। इसमें हमारे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से लगभग बयालीस से पैंतालीस लोग जुड़े हुए हैं और इसमें से सात आठ ऐसे होंगे जो सामान्य हैं, बाकी सब दिव्यांगजन ही हैं जो माल को बेचते हैं, सेलिंग तक को हम ले रहे हैं।
फैक्ट्री में काम करने वाले लोग बताते हैं कि इस काम से उन्हें रोजगार का पक्का जरिया मिल गया है। अपनी फैक्ट्री में बनी नमकीन की सप्लाई के लिए इन लोगों ने सरकार से ई रिक्शा के लिए आर्थिक मदद की मांग की है। फैक्ट्री में बनी नमकीन की सप्लाई पूरे गोंडा जिले में की जाती है। दीपक त्रिपाठी ने दिव्यांग होते हुए भी जिस जज्बे का परिचय दिया है वो वाकई काबिले तारीफ है।